हेलो दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए INDIAN ARMY में जो आप लोग की ओपन रैली आने वाली है तो उसके बारे में एक इन्फॉर्मेशन मैं लेके आया हूँ। सबसे पहले पूरे यूट्यूब में मैंने देख लिया है, बहुत जगह ये नोटिफिकेशन वायरल हो रहा है कि INDIAN ARMY में ओपन रैली आ गई है PITHORAGARH में। तो दोस्तों क्या सच्चाई है अभी पूरा आपको मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूँ, ये ओरिजिनल चीज़ है और ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है। आप लोगों की एक ओपन रैली करवाई जा रही है INDIAN ARMY की, जो कि पोर्टर्स की रैली है। आप लोग देख सकते हो इसमें जो आपकी वैकेंसी है पोर्टर्स की और जानवर हाँकने वालों की भर्ती है, ठीक है। मतलब मेन आपको बता दूँ ये कि एक पोर्टर्स और ट्रेडमैन की वहाँ पे भर्ती हो रही है, ओपन है, आप लोग को डायरेक्ट जाना है और वहाँ पे आप लोग का फिजिकल पहले लिया जाएगा। मैं पूरी जानकारी मैं आपको बताता हूँ। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो शेयर कर देना, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे इस सोच में जी रहे हैं कि इसका हमें फॉर्म जाके ख़रीदना पड़ेगा, फॉर्म भरना पड़ेगा और फिर हमारा एडमिट कार्ड आएगा, ये वो ये वो। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी मैं आपको पूरा बता रहा हूँ, ध्यान से बात सुनना, ठीक है। सबसे पहले मैं बता दूँ आप लोगों की ये रैली कहाँ पे हो रही है, तो आपकी ये रैली उत्तराखंड के PITHORAGARH के ज़िले में होने वाली है, ठीक है। और पता मैं आपको भाई बताता हूँ, पता आप लोगों का है 119 इन्फेंट्री ब्रिगेड PITHORAGARH उत्तराखंड, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको चीज़ देखनी है, ये एक ओपन रैली है जहाँ पर आप लोग को अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स के साथ इस डेट पर पहुँचना है। तो अभी मैं बता दूँ जो डेट है आप लोगों की सबसे इंपॉर्टेंट डेट है यहाँ पे आपकी लिखी हुई है 8 मार्च से 9 मार्च, ठीक है, सुबह 10 बजे से 2 बजे तक, ठीक है। मतलब ये लास्ट 2 बजे के बाद किसी भी बच्चे को वहाँ पे एंट्री नहीं मिलेगी। अब कैसे कैसे इसका क्या प्रोसेस होता है पूरा मैं आपको समझा देता हूँ। अभी पोर्टर्स की जो लास्ट रैली आप लोगों की 2021 में हुई थी, जो कि लद्दाख में हुई थी, अगर आपको याद हो तो, जिसमें आपके फायरमैन भी थे, पोर्टर्स भी थे, वो तो वहाँ पे 2021 में हुआ था। कैसे कैसे हुआ था मैं आपको पूरा इन्फॉर्मेशन बताता हूँ। फिजिकल में वहाँ पे क्या कैसा फिजिकल लिया गया था, कितने बच्चे पहुँचते हैं वहाँ पे, तो मैं आपको वही बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पे जो है आप लोगों का एज, जो एज है वो आपका छः मार्च से 24 को आपका मतलब 18 से 50 साल के बीच में होना चाहिए, ठीक है। 6 मार्च 2024 में आप लोग का जो एज का कट ऑफ दिया गया है वो इस जो है कि इस हिसाब से आपका इसके अंदर आपका आपका एज ज़्यादा नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ जितने भी मेरे भाई इस फॉर्म को अप्लाई करने जा रहे हैं, तो पहले मैं बता दूं आप लोगों का जो है कि वहाँ पे सबसे पहले आप लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा डे फर्स्ट, आप लोगों का रजिस्ट्रेशन होगा जो कि 8 मार्च से स्टार्ट है और 9 मार्च तक ही चलेगा। 9 मार्च के बाद अगर आप पहुँचते हैं वहाँ पे तो आप लोग को एंट्री नहीं मिलेगी। एंट्री टाइम में दोस्तों आप लोगों को क्या-क्या लेकर के आपको वहाँ पे पहुँचना है, तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूँ डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। आप लोग को यहाँ से कुछ भी आलतू फालतू लेकर के नहीं जाना है, मैं बता दूँ तो अभी आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या रखना है। सबसे पहले अपना शैक्षिक योग्यता, मतलब आपके पास यहाँ पे जो आप लोग का नॉर्मली जो आपका क्वालिफिकेशन है, मतलब आपका फिफ्थ यहाँ पे आपका फिफ्थ मतलब पाँचवीं पास का ले रहा तो पाँचवीं पास के आपका मार्कशीट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज़, यहाँ पे कोई भी बच्चा टेन और ये ट्वेल्थ का लेकर के मत जाना, क्योंकि ठीक है टेन और ट्वेल्थ के ट्रेड की भर्ती नहीं है ये। साफ साफ बता रखा है पहली नोटिफिकेशन में कि पाँचवीं पास के लिए भर्ती है, तो पाँचवीं का सर्टिफिकेट। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको अपना दसवीं का प्रमाण पत्र वहाँ पे दिखाना होगा। सिर्फ आपकी डेट ऑफ बर्थ को देखने के लिए वो दसवीं का वहाँ पे मार्कशीट आप लोग का देखेंगे, ठीक है। फिर आपका मूल जन्म प्रमाण पत्र या जाति प्रमाण पत्र की एक, आपका या तो आपके पास आ, आपका बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, या फिर आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो अपने साथ एक उसका फ़ोटोकॉपी लेके जाएँ। चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, ठीक है, आपकी चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए। और Aadhaar card, voter card, ration जो भी है आपके पास, इन चार इन तीनों में से कोई एक आपके पास वहाँ पे कार्ड आपको लेकर के जाना है। साथ ही साथ सिक्स पॉइंट में आप देख लो, चिकित्सा द्वारा प्रमाणित एक स्वस्थ प्रमाण पत्र। ये दोस्तों क्या है? तो दोस्तों ये आपकी एक नॉर्मल मेडिकल रिपोर्ट होती है जो कि आपकी किसी भी हॉस्पिटल में बन जाती है। किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में जाइए, दो रुपये की पर्ची कटवाइए और वहाँ पे आप अपना नॉर्मल मेडिकल चेकअप करवा सकते हैं। जैसे आपके आँख का हो गया, आपके नाक का हो गया, तो वो आपका एक नॉर्मल मेडिकल चेकअप है जिसमें डॉक्टर एक पर्ची पे लिख के देता है कि आपको कोई भी ऐसी प्रॉब्लम, कोई भी आपको कोई क्रॉनिकल डिजीज़ वगैरह नहीं है, ठीक है। साथ ही साथ आपके पास एक दोस्तों आपका एसबीआई में बैंक खाता आपका होना चाहिए, ठीक है। वो अपना ज़रूर अपना पासबुक ज़रूर वहाँ पे अपना ले लेके जाएँ, क्योंकि वो आपका फर्स्ट डे जब आप लोग का डॉक्यूमेंटेशन होगा तो सबसे पहले आप लोग का वहाँ पे मार्कशीट के बाद आपका बैंक का पासबुक ही लिया जाएगा वहाँ पे, ठीक है। और साथ ही साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स आप ले जाएँ तो चार ले आएँ, ठीक है, चार फोटोकॉपीज़ ले जाएँ, क्योंकि चार में से तीन आप लोग के जमा हो जाएंगे और एक आप लोगों को अपने फिजिकल के टाइम में अपने मतलब आप अपने पास अपने आपको रखना है, ओके। अब मैं आपको मैं बता देता हूँ दोस्तों, ये फिजिकल आपका डायरेक्ट ही वहाँ पे PITHORAGARH में होने वाला है। फॉर्म को अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वहीं पे आप लोगों का रजिस्ट्रेशन भी होगा। आपको वहाँ पे जैसे आप मैंने आपको पता आपको बता दिया है ना कि क्या है इसका पता, आपको मैंने पूरा बताया हुआ है। तो इस पते पे आपको जब पहुँचोगे तो दोस्तों मैं बता दूँ, ये भर्ती स्थल जो आपका लिखा हुआ है ना यहाँ पे 119 स्वतंत्र इन्फेंट्री ब्रिगेड PITHORAGARH, यहाँ ही पे आपका रजिस्ट्रेशन होगा। आपको यहाँ पे जो फौजी बंदे होंगे वो आपको बुलाएंगे और लाइन वाइज आपके डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करेंगे। जिनके डॉक्यूमेंट्स पूरे होंगे, जिनका एज वगैरह सही होगा, उन भाइयों को वहीं से आप लोगों को एडमिट कार्ड या फिर आपको टोकन नंबर मिलेगा, फिर आपका वहाँ पे फिजिकल लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इजीली PITHORAGARH पहुँचे। PITHORAGARH पहुँचने में दोस्तों टाइम बहुत ही लग जाता है, मैं बता दूँ वहाँ पे जो ज़्यादा जो क्योंकि पहाड़ी क्षेत्र है, ज़्यादा ट्रेन वगैरह या गाड़ी वगैरह वहाँ पे नहीं चलती है, तो आपको बाय बस आपको जाना पड़ेगा और इस सेंटर पे आपको पहुँचना पड़ेगा फिजिकल के लिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल सब्सक्राइब करना। और हाँ दोस्तों, अभी काफ़ी सारे बच्चे ये कह रहे हैं कि इस फॉर्म को अप्लाई कैसे करें, तो भाई ये फॉर्म अप्लाई नहीं करना, फॉर्म आप लोगों को लेकर के पहुंचना है। आपको ये जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं, कागज़ लेकर के आपको सेंटर पे रिपोर्ट करना है। जो भी आपकी टाइमिंग है, टाइमिंग से पहले ज़रूर पहुँच जाना।
अन्यथा दोस्तों मैं मैं बता दूँ कि पिछली 2021 की बात है, बच्चे पहुँचे थे वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे सौ से ज़्यादा बच्चों को एंट्री नहीं मिली थी क्योंकि बच्चे टाइम से नहीं पहुँच रहे थे। तो टाइम की बहुत पाबंद है फ़ौज, इसलिए वहाँ पे पहुँच जाए, पाँचवीं का सर्टिफिकेट वगैरह लेके जाएँ, ठीक है। पोर्टर्स और जानवर हाँकने वालों की भर्ती है, अठारह हज़ार रुपये इसकी यहाँ पे आपको सैलरी बता रखी है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी अच्छा मौका है उन भाइयों के लिए जो भाई टीए वगैरह की तैयारी कर रहे थे बहुत सालों से कि टीए की भर्ती कब आएगी। और इसके फिजिकल दोस्तों आप लोग का सोलह सौ मीटर का रेस करवाया जाता है, मैं बता देता हूँ यहीं पे नॉर्मल होता है, ज़्यादा हार्ड नहीं होता, लेकिन तैयारी इसलिए करना क्योंकि पिथौरागढ़ बहुत ऊँची पहाड़ी एरिया है, वहाँ पे सांस लेने में दिक्कत होती है, मतलब जितने भी प्लेन एरिया के लड़ बच्चे हैं तो वहाँ पे तो उन्हें दिक्कत होती है। तो अपना फिजिकल वगैरह तैयारी करके जाओ, अपने खाने पीने का सामान ज़रूर साथ में ले लेना, क्योंकि पहाड़ी क्षेत्र में आपको उतना कुछ मिलेगा नहीं वहाँ पे खाने पीने का, ठीक है। वो उसके लिए आपको बाज़ार वगैरह आना पड़ेगा, तो आने जाने में आपको ज़्यादा खर्चा होगा। तो इसीलिए आराम से जो है कि आप लोग अपना सब कुछ यहाँ से डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ अपना पहनने ओढ़ने के लिए, क्योंकि ठंडी ठंडी जगह है तो अपना जैकेट वगैरह भी लेकर के ज़रूर जाएँ। और अगर अभी अभी भी आपको कोई भी प्रकार की दिक्कत हो रही है तो मेरे को ज़रूर आप लोग यहाँ पर कमेंट कर सकते हो, पूरा मैं आपको बता दूँगा। जय हिंद।